दोस्तों स्वागत है आप सबका papa construction में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Darbhanga Airport के बारे में। Darbhanga Airport को इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की प्लानिंग की जा रही है। स्पाइस जेट के बाद इंडिगो और एयर इंडिया भी Darbhanga Airport से अपनी सर्विस स्टार्ट करने वाली है। अभी Darbhanga Airport से दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु के लिए डेली फ्लाइट है, लेकिन अब Darbhanga से कोलकाता और हैदराबाद जैसे शहरों के लिए भी फ्लाइट स्टार्ट होने वाला है। तो इस वीडियो में लोग Darbhanga Airport के बारे में कई सारी इंपॉर्टेंट जानकारी मिलेगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। Darbhanga Airport से 8 नवंबर 2020 से ही फ्लाइट सर्विस स्टार्ट हो गया है। उस टाइम ये चैनल हैक हो गया था, इसीलिए Darbhanga Airport के बारे में कोई नया वीडियो नहीं मिला आप लोगों को। लेकिन अब कोई बात नहीं, अब सब सही हो गया है। आगे से हर एक प्रोजेक्ट के बारे में आप लोगों को रेगुलर अपडेट मिलता रहेगा। Darbhanga Airport के स्टार्ट होते ही इसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की मांग उठ रही है। रिसेंटली Darbhanga के सांसद गोपाल जी ठाकुर के द्वारा बताया गया कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की प्लानिंग की जा रही है। मैं भी आपको कुछ पॉइंट बताता हूं कि आखिर क्यों इस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट होना चाहिए। तो सबसे पहला है रनवे। Darbhanga Airport का रनवे काफ़ी बड़ा है। इनफैक्ट पटना और गया एयरपोर्ट से भी काफ़ी ज़्यादा लंबा है Darbhanga Airport का रनवे। इसीलिए इस एयरपोर्ट से बड़े से बड़े प्लेन को ऑपरेट किया जा सकता है। साथ ही एयरपोर्ट के चारों तरफ एक्सपेंड भी किया जा सकता है, क्योंकि एयरपोर्ट के पास की ज़्यादातर ज़मीन अभी वैकेंट है। और सबसे इम्पोर्टेंट है लोकेशन। वर्तमान में ये एयरपोर्ट East-West Corridor से डायरेक्टली कनेक्टेड है और फ्यूचर में Aurangabad Jaynagar expressway से डायरेक्टली कनेक्टेड होगा। Aurangabad Jaynagar expressway बिहार का पहला एक्सप्रेसवे बन रहा है। Aurangabad Jaynagar expressway के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा ये वाला वीडियो देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Darbhanga Airport की कनेक्टिविटी कितनी अच्छी है। खैर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने में तो अभी टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पर गुड न्यूज़ ये है कि Darbhanga से कोलकाता के लिए जल्द ही रेगुलर फ्लाइट स्टार्ट होने वाली है। 17 नवंबर 2020 को स्पाइस जेट की बॉम्बार्डियर क्यू फोर हंड्रेड विमान कोलकाता से Darbhanga पहुंची थी। माना जा रहा है कि कोलकाता से Darbhanga के बीच ये फ्लाइट रूट कैबिनेट के लिए भेजा गया था। इस प्लेन को कोलकाता से Darbhanga आने में करीब एक घंटा पंद्रह मिनट का टाइम लगा। तो अब उम्मीद कर सकते हैं कि अगले कुछ दिनों में Darbhanga से कोलकाता हवाई सेवा स्टार्ट हो जाएगा। अभी केवल स्पाइस जेट की फ्लाइट Darbhanga Airport से ऑपरेट होती है, लेकिन इंडिगो और एयर इंडिया भी यहाँ से फ्लाइट स्टार्ट करने में इंटरेस्टेड है। Darbhanga से दिल्ली का स्टार्टिंग प्राइस 3800 रुपीज़ है, लेकिन फेस्टिव सीजन और एकमात्र फ्लाइट होने के कारण दिल्ली से Darbhanga का टिकट प्राइस 15,000 से भी ज़्यादा हो गया है। इसीलिए स्पाइस जेट भी दिल्ली के लिए फ्लाइट बढ़ाने पर विचार कर रही है। साथ ही इंडिगो और एयर इंडिया भी इस पर विचार कर ही रही है। उड़ान स्कीम में जितने भी एयरपोर्ट को डेवलप करके स्टार्ट किया गया है, Darbhanga airport उन सभी एयरपोर्ट में से सबसे सफल एयरपोर्ट है, इसीलिए इस एयरपोर्ट को एक्सपेंड किया जाएगा। अभी फैसिलिटी की कमी है, इसीलिए एक्सपेंशन में कुछ प्रॉब्लम तो है, लेकिन धीरे धीरे ही सही Darbhanga airport एक वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के साथ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जरूर बनेगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए।